दोस्तों नमस्कार, मैं हूं architect अशोक गोयल। मित्रों, एक architects ग्रुप पे जिसमें 250 से ज़्यादा architects हैं, बहुत सीनियर architects हैं, उस पर किसी विद्वान व्यक्ति ने एक मैसेज डाला है कि क्या कोई architect Qutab Minar जैसी निर्माण करने के लिए तैयार है जो 500 साल से ज़्यादा तक टिका रहे। भले ही उसने ये बात आज की वास्तुकला पर व्यंग करते हुए कही हो, लेकिन मैंने ये चुनौती स्वीकार की है। उस व्यक्ति ने क्या लिखा है और मैंने क्या जवाब दिया है, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। उन सज्जन ने कहा है, dear all, please confirm that we can design oblique can construct with accuracy as of Qutub Minar and life span of minimum 500 years. Second similar Qutub Minar. Finance for the same is clear if cover all aspects as mentioned. दोस्तों, मैंने इसका जवाब दिया है, yes, please deposit 5% of estimated cost towards retaining amount in my account. Will share with you account details after you show me the estimated cost amount in your bank balance certified by the bank manager. और मैं यहीं पर ही पीछे नहीं हट गया, एक और बात मैंने जोड़ी है, वो भी मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। We are willing to design and supervise Taj Mahal and Red Fort if the client is willing and have enough money and resources. We give money back guarantee for 1000 years stability. ये सारी बात को भले ही आप हल्के में लें, लेकिन इससे एक गंभीर बात निकलकर सामने आई है कि आज भी देश में बहुत सारी संस्थाएं ऐसी हैं जो तरह तरह के डिज़ाइन कंपटीशन आयोजित करती हैं। थोड़ी सी धनराशि पुरस्कार के रूप में वितरित कर दी जाती है और उनकी टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा होता है कि इस प्रतियोगिता में, इस डिज़ाइन कंपटीशन में जितने भी डिज़ाइन आएंगे उन सभी डिज़ाइन पर कॉपीराइट का अधिकार कंपटीशन आयोजित करने वालों के पास होगा। और सबसे विचित्र बात यह है कि architecture की एक सबसे बड़ी संस्था ने इसी तरीके का एक डिज़ाइन कंपटीशन आयोजित किया है जिसकी शर्तों में लिखा है कि कंपटीशन आयोजित करने वालों को किसी भी डिजाइन का कुछ भी हिस्सा या पूरा हिस्सा इस्तेमाल करने का अधिकार होगा, भले ही उस प्रतियोगिता में उस कंपटीटर को ना तो कोई पुरस्कार मिला हो, ना ही कोई उसको धनराशि का भुगतान किया गया हो। मैं अपनी 40 साल की प्रैक्टिस में मैंने ऐसे बहुत से क्लाइंट्स देखे हैं जिनको मुफ्त के डिजाइन चाहिए होते हैं। उन मुफ्त के डिजाइन के चाहने वालों के लिए मैंने भवन निर्माण पर किताबें लिखी और मेरी किताबों को 10 लाख से ज़्यादा लोगों ने पढ़ा। 40 रुपए की किताब में 51 नक्शे होते थे और इसलिए बनाए गए थे कि आपको 1 रुपये से भी कम कीमत पर भवन का एक डिज़ाइन मिल जाएगा। और अगर आप किसी architect की कंसल्टेंसी नहीं चाहते, आपको लगता है कि मात्र इस रेखा चित्र से आपका काम चल जाएगा, तो सिर्फ 75 पैसे में आप अपने भवन का निर्माण कर लीजिए। कम से कम अनक्वालिफाइड लोगों के पास जाने से तो बचेंगे, नक्शा नवीस के पास जाने से तो बचेंगे, ऐसे लोगों के पास जाने से तो बचेंगे जिनके पास क्वालिफिकेशन बीए की होती है, क्वालिफिकेशन बीएससी की होती है, क्वालिफिकेशन हायर सेकेंडरी की होती है और अपने नाम के आगे architect लिख देते हैं। आज भी देश में जगह जगह इस तरह के फर्जी architect भरे पड़े हैं जिनके पास बीए बीएससी तो छोड़िए, 10वीं पास की भी क्वालिफिकेशन नहीं है। और विचित्र बात यह है कि ना तो रेगुलेटरी बॉडी इनके खिलाफ कार्रवाई करने में रुचि दिखा रही, ना आईआईए। पिछले 10 सालों में इस तरह के किसी फर्जी architect के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं की गई, जबकि आर्किटेक्ट टाइटल का उपयोग गैर कानूनी है, इसका दुरुपयोग गैर कानूनी है। सिर्फ वही व्यक्ति इसका उपयोग कर सकते हैं जो क्वालिफाइड है, जो काउंसिल से रजिस्टर्ड है। दोस्तों, ये architects ग्रुप पे जो टिप्पणी आई थी, इसने इस चर्चा को आगे बढ़ाया है कि क्या हमारा हिंदुस्तान के आज के architects ऐसे निर्माण नहीं कर सकते जो 2000 साल पहले या 1000 साल पहले या 500 साल पहले हुए थे। आप क्या सोचते हैं बताइएगा जरूर। शुभकामनाएं, नमस्कार।